हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आज का टॉपिक है ज्योतिष और फूड। तो ज्योतिष और फूड, खाना के बीच में बहुत ही क्लोज रिलेशन है। आप जो भी खाना खाते हैं उसका एक महत्व है, ठीक है। आयुर्वेदा में तीन टर्म्स जो हैं आपको मैं जब मैं बोलने वाला हूँ बहुत ही एसेंशियल हैं। एक्चुअली वो तीन टर्म्स है ना आपकी बॉडी के टाइप को डिफाइन करता है। एक तरह से आपकी बॉडी में कौन सी एनर्जीज डोमिनेंट रहेंगे वो इन टर्म इन तीन टर्म्स द्वारा मे बी डिपिक्ट किया जाता है या दर्शाया जाता है, ठीक है। एक होता है वात, एक होता है पित्त, एक होता है कफ। वात दोष, पित्त दोष, कफ दोष, ठीक है, ये तीन चीज़ें होती हैं। तो एस्ट्रोलॉजी और आयुर्वेदा में बहुत बहुत गहरा संबंध है। आप जो खाना खाते हैं आपके रोज़मर्रा की ज़िंदगी में, उसका बहुत बहुत ज़्यादा रिलेशन है आपकी हेल्थ से, आपकी मेंटल हेल्थ से, इनफैक्ट बहुत चीज़ों से। वेरी स्मॉल एग्जांपल, हम देखो, आ, जब भी हम ऑब्वियसली हम सब बच्चे रहे थे एक बार में, तो इंडियन फैमिलीज़ में एक ट्रेडिशन रहा है, ठीक है, कि जब भी बच्चा जाएगा एग्ज़ाम देने के लिए या जाएगी एग्ज़ाम देने के लिए, याद है, तो आपको दही शक्कर, दही दही में शक्कर घोल के आपको खिलाया जाता था, राइट। लाइक मुझे अभी भी याद है जब हम लोग क्लास टेन क्लास ट्वेल्व में थे, ठीक है, तो हमें आ, जो सीनियर टीचर्स थी स्कूल की, वो हमें दही में शक्कर घोल के in fact they used to feed this to us, they used to give one spoon to all, कि ऐसे हाथ में लेकर and to all the students. क्यों था ऐसा, कभी सोचा आपने कि यार दही में दही क्यों लिया और शक्कर क्यों डाली, नमक क्यों नहीं डाला, कभी सोचा आपने? बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है। तो जो जो आप में से जो लोग हैं ना जो ये बोलते हैं कि यार साइंटिफिक नहीं है, क्या है, बकवास चीज़ है, उनके लिए वीडियो नहीं है। तो अगर आप में आप उनमें से हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को स्किप, गिव it skip, आपके लिए नहीं है, बाय बाय। और जो लोग जिनमें क्यूरियोसिटी है कि यार ये दही क्यों, चीनी क्यों, why not गुड़, चीनी होता है, चीनी जो है वो आ, सिग्निफाई करता है जुपिटर एंड दही सिग्निफाई करता है वीनस, शुक्र, जुपिटर, गुरु। तो ऐसा माना जाता है, लेकिन ऐसा इनफैक्ट होता है कि जब भी आप एग्ज़ाम में जाएं, लिखने जाएं, पेपर लिखने जाएं, ठीक है, तो जुपिटर इज़ योर ज्ञान जो आपने पढ़ा है, एंड वीनस इज़ योर किस्मत, इज़ योर ग्रेस। तो आपको ये दो चीज़ कॉम्बिनेशन खिलाया जाता है, आप में वो एनर्जीज उस फूड के द्वारा ट्रांसफ़र की जाती हैं, ताकि अगर वो एनर्जीज आपके अंदर बॉडी में होंगी तो आप पेपर में जो है अच्छा परफॉर्म कर पाओगे। आप अपने, आपने जो सीखा है, जो भी आपने रटा है, पढ़ा है, जो भी है, तो जो भी आपने पढ़ा है वो आप जो है लिख पाओ पेपर पे। इसलिए आपको ये जो दही और शक्कर दोनों मिलाकर आपको खिलाया जाता था। दैट वाज द रीज़न, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल, वेरी प्रैक्टिकल, ये बहुत रियल लाइफ एग्जाम्पल है। ये बहुत सबटल चीज़ें हैं जो हमने शायद मे बी जो लोग क्यूरियस होंगे तो उनने सोचा होगा कि यार ये क्यों होता है यार, ये दही क्यों खिलाता है मुझे। अच्छा, एक और चीज़, हम आयुर्वेदा में ये बोला गया है कि दूध के साथ कभी भी नमक नहीं खाना चाहिए। अगर दूध के साथ नमक का सेवन किया जाए किसी भी पर्सन द्वारा तो उसे you know शरीर में टॉक्सिसिटी हो, होनी शुरू हो जाती है एंड उसका असर दिखता है आपको uh, आपके शरीर पे। कहीं पर पिंपल्स हो जाएंगे, कहीं कुछ एलर्जी टाइप हो जाएगी, रैशेज हो जाएंगे, या यहाँ पर आपको पिंपल्स दिखना शुरू हो जाएंगे। तो वो क्या है, पिंपल्स क्यों आते हैं? वो जो आपकी बॉडी में टॉक्सिन्स हैं उसको एक्सक्रीट, मतलब नॉट एक्सक्रीट, लेकिन उसको बाहर निकालने के लिए वो पिंपल्स आते हैं। वो मतलब वो बॉडी आपको सिग्नल दे रही है, सिर्फ सिग्नल नहीं देते, वो लाइट हाउस होता है, वो बीम फेंकता है बार बार, ऐसे ऐसे गोल गोल घूम के, ऐसे गोल गोल घूमता है ऐसे करके। तो ये बॉडी आपको सिग्नल दे रही है कि अपना कुछ ठीक ठाक कर ले, तेरे बॉडी के अंदर टॉक्सिन्स बहुत हैं, सही सब कर ले अपना। तो क्या होता है, नमक, salt is Saturn and moon, milk is moon. तो जो Saturn plus moon is a very bad combination. Moon is like a very happy thing, like it's a very happy planet. मतलब जो मून की जो एनर्जीज है काफ़ी अच्छी है, मतलब रिलैक्स, एकदम आराम वाली, खुश खुश मिजाज, ठीक है। सैटर्न की एनर्जीज क्या है, हमेशा ऐसे वाली, चेहरा उतरा हुआ, आलसी कर लेंगे, अरे हो जाएगा, हाँ क्या हुआ, रोंदूमल टाइप। ये सैटर्न की एनर्जीज हैं। जब मून और किसी खुश इंसान को, खुश मिजाज इंसान को आप किसी बहुत ही नेगेटिव इंसान के साथ बिठा दो और बहुत ही रोंदूमल इंसान के साथ बिठा दो, तो क्या होगा सोचो। वो जो खुश इंसान है वो भी होपलेस बन जाएगा, मनहूस बन जाएगा। वही होता है जब मून मून कह रहा हूँ, दूध, मिल्क में अगर आप नो सॉल्ट डालते हैं, अगर आप, आप मेरे ख्याल से बहुत लोग आप में से होंगे जो ऐसा करते होंगे सुबह सुबह, मे बी शायद जो लेडीज़ अगर मुझे सुन रही हैं तो आ, या ऑब्वियसली पेरेंट्स भी, तो अपने बच्चों को, या इनफैक्ट आप भी करते होंगे ऐसा कि या दूध पिया आपने या चाय पी ली, साथ में आपने बिस्किट खा लिए। वो बहुत ही ख़राब चीज़ है, मत करो प्लीज़। आप अपनी बॉडी में टॉक्सिन्स प्रोड्यूस कर रहे हो, वैसे भी टॉक्सिन्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, इतना बेकार हवा आप इनहेल कर रहे हो, ऊपर से आप अपने खाने का जो चॉइसेस हैं और जो इसका जो कॉम्बिनेशन है, जिस जिसके साथ आप चीज़ें खाते हो, वो करके आप अपनी बॉडी में टॉक्सिन्स प्रोड्यूस कर रहे हो, स्टोर कर रहे हो। उन आगे जाके वो गंभीर बीमारियाँ का रूप ले लेता है। ठीक है। इनफैक्ट कभी नोटिस किया होगा, मतलब ये बहुत बहुत स्मॉल स्मॉल ऑब्जर्वेशन है। As a creator I deserve, मेरे ख्याल से मुझे लगता है कि I deserve applause for this, because ये स्मॉल स्मॉल चीज़ें यहाँ लाना it's a very you know unique thing जो बहुत कम लोग कर पाते हैं। I am capable of doing that और मैं आपको करके दिखा रहा हूँ आपके सामने। सुनिए, जब भी आप आइसक्रीम खाते हैं, ठीक है, जब भी आप कोई ठंडी चीज़ खाते हैं, तो बाद में ना आपको एकदम से अर्ज होती है पानी पीने की। कभी नोटिस किया आपने? पक्का देख, कभी अगली बार नहीं किया तो अगली बार देखना कि जब आप आइसक्रीम खाते हो ना तो मन करता है यार पानी पीने का मन कर रहा है, प्यास लगती है बॉडी में। क्यों होता है ऐसा? सेम लॉजिक। शनि जो है, शनि जो है ठंड, शनि का जो एनवायरनमेंट है वो तो ठंडा है, ठीक है। और जैसी शनि के एनर्जीज आपकी बॉडी में या आपकी बॉडी एब्जॉर्ब करती है वो एनर्जीज, तो ना आ, आपकी बॉडी में जो मॉइस्चर है, ठंडा चीज़ें है, वो क्या है, ड्राइनेस है, शनि शनि ड्राइनेस है और ठंडी जगह है, ठीक है। वो तो वो जो ड्राइनेस है ना, वो आपकी बॉडी से मॉइस्चर सक कर लेती है। It's like एक स्पॉन्ज है, ठीक है, उसको मैंने पानी में डाला और फूल गया।
ऐसे करके फूल गया, ठीक है। तो वो पूरा वो स्पॉन्ज में सब कुछ आया था और बाकी जिससे, जिस सरफेस से उसने वाटर जो है लिक्विड है, जिस सरफेस से उसने उठाया है, वो सरफेस थोड़ा सा रिलेटिवली कम गीला हो जाता है या कम मतलब वो जो लिक्विड है वो कम हो जाता है। हमने नोटिस किया होगा ये अपने साथ, ये नहीं किए मतलब कि आ, आप, आपने आइसक्रीम खाई आपको एकदम से तलब से लगे कि यार पानी पीना यार, ठंडा पानी पिलाओ। या आपने जब कोई ऑयली स्टफ़ खाया हो, ऐसे चिली पोटैटो या आ, समोसा वगैरह या ब्रेड पकौड़ा, जो भी जब आप पीते ये सब फ्राइड आइटम खाते हो तो आपको एकदम से अर्ज होती है यार पानी पीने की, और आप इनफैक्ट ज़्यादा पानी पी लेते हो and then you feel bloated, and यहीं से फिर चीज़ें जो है गड़बड़ शुरू होती है। तो ये भी सेम चीज़ है, यहाँ भी सेम लॉजिक है। आप अपनी बॉडी में सैटर्न की एनर्जी भर रहे हो एंड because Saturn की एनर्जी आपकी बॉडी में ज़्यादा वो डोमिनेट कर रही है, आपकी बॉडी से सारा मॉइस्चर एब्सॉर्ब हो जाता है, ऐसा आपकी बॉडी से मॉइस्चर जो है वो कम हो जाता है एंड then आपको प्यास सी लगती है, आपकी जीभ में ऐसा लगता है कि यार सेंसेशन होती है यार मुझे और पानी पीना है। तो बहुत ही ब्यूटीफुल मतलब कॉम्बिनेशन है एंड जो बहुत क्यूरियस होगा ना वो वो यार वो यहीं पर फ्लैट हो जाएगा यार इंसान कि यार ये कैसे होता है, सीखना है मुझे, सीखना है मुझे एस्ट्रोलॉजी। इन केस अगर आप सीखना चाहते हैं तो मैंने एक फ्री वेबिनार भी किया था रिसेंटली, अराउंड मेरे ख्याल से एक हफ्ता एक महीना हो चुका है वैसे, तो उसकी वीडियो कहीं आपको ऊपर या इधर या नीचे मिल जाएगी, I would post that, जहाँ आपको बेसिक्स ऑफ एस्ट्रोलॉजी मैंने समझाया है लोगों को कि मतलब कुंडली कैसे होती है, फिर बारह घर क्या उनका क्या रिलेशनशिप, मतलब क्या उनका आपस में रिलेशन होता है, क्या सिग्निफिकेंस होता है अपने खुद वो बारह घरों का, है ना, वो सब मैंने समझाया है। तो अगर आप वो चीज़ देखना चाहते हैं then obviously you can watch, but इसके आगे भी मैं वेबिनार्स जो है होस्ट करने वाला हूँ जिसमें मैं आपको समझाऊंगा कि एस्ट्रोलॉजी के बारे में बहुत ही आसान भाषा में and very practical and realistic तरीके से आपको मैं समझाऊंगा, ताकि मतलब जो फैंसी टर्म्स होते हैं ना वो सब जो जिनको सुन के यार अरे सप्तमेश अष्टमेश वगैरह वगैरह ऐसी चीज़ें जो होती हैं, तो ये सब चीज़ें ना मतलब इंसान ओवरवेलम हो जाता है यार अरे क्या, अरे बाप रे क्या ऐसे, इसे लॉ लॉ के टर्म्स में नहीं होता प्लांटिफ प्लांटिफ लेसर लेसी, जो आपने अगर आपने कहीं मतलब कहीं किसी का लीज अग्रीमेंट देखा होगा वगैरह वगैरह, तो लेसर लेसी प्लांटिफ वगैरह ये टर्म्स यूज़ करते हैं भारी भरकम, मतलब समझ नहीं आता है आम इंसान को ये क्या लिख रहा है, ये समझ नहीं आ रहा, पल्ले नहीं पड़ा है, छोड़ो यार फटाफट उसको दो वहाँ करो। अदरवाइज भी यार आप अगर आप इस चीज़ समझते हो ना, आप खुद टाइप कर लोगे रेंट अग्रीमेंट, कोई बड़ी वजह नहीं है, एक टाइम पे बचे वो टप्पा लगाना।
तो ये बहुत कॉम्प्लेक्स चीज़ें जो होती हैं जो शायद जान, शायद क्या बोलूँ मैं, चीज़ें कॉम ज़रा you know लोगों ने एक पर्टिकुलर स्ट्रेटा ने और सोसाइटी ने उसको ज़रा कॉम्प्लेक्स बना रखा है ताकि लोग ना मतलब सब लोग ना घुस जाएं यहाँ पर, थोड़ा सा मोनोपोली बने रहे। तो सीधी मतलब आसान भाषा में, मतलब ऐसी भाषा में इससे आपको समझ, आप समझ में आ जाए, उस भाषा में आपको मैं एस्ट्रोलॉजी सिखा सकता हूँ, सिखाऊंगा अपकमिंग वेबिनार्स में। कब होगा, कैसे होगा, आपको पता चल जाएगा। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो नीचे एक व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया होगा, या you can I mean you can share your views कि यार आप इंटरेस्टेड हैं, लिख सकते हैं एंड आप ज्वाइन कर सकते हैं, है ना। तो ये था मतलब बहुत ही मतलब रियल लाइफ एग्जांपल्स, प्रैक्टिकली जो आ, आपके आसपास आपने एक्सपीरियंस किया हो या मे बी शायद आपके दोस्तों ने एक्सपीरियंस किया हो कि ऐसा होता है और ये चीज़ एक्चुअल में काम करती है और क्यों होती है, इसका रीज़न ये है। एस्ट्रोलॉजी और फूड आपस में बहुत बहुत कनेक्टेड है। अगर आपको आ, क्या ना कोई खाना खाना होता है, आपको खाना खा के मज़ा आ जाता है, तो क्या खाना is nothing but moon. तो moon is also your mood, your emotional wellbeing. Emotional wellbeing is governed by the planet moon, चंद्रमा। अगर आपका चंद्रमा अच्छा नहीं है या उसकी एनर्जी डिस्टर्ब हो रही है तो आपका मूड हमेशा बेकार रहेगा, आप हमेशा चिड़चिड़े से रहोगे और शायद आपकी माता का माता की तबीयत भी ख़राब होगी, because moon also governs and also you know no is is also tells you about your mother कि आपकी मम्मी कैसी है। मून का जहाँ आपका मून बैठा होगा उससे आप प्रेडिक्ट कर सकते हो कि आपकी मम्मी कैसी होगी, वो एग्जैक्टली वैसा होगा। तो उम्मीद है आपको ये चीज़ें पसंद आई होगी, समझ में आया होगा और काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा होगा। अगर वो क्यूरियोसिटी जो है उसकी स्पार्क जो है अगर आप में जागी है तो वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को और बने रहिए, because ये ये जो स्पार्क है ना, इस स्पार्क को मैं और फ्यूल देने वाला हूँ और इस स्पार्क को मैं डायरेक्ट करने वाला हूँ, and you will be you will find yourself in a good place where you will learning Jyotish in a very good manner. So बने रहिए मेरे साथ। Thank you for watching, take care.